हुआ हुआ है क्योंकि थांच बहुत जाबा है इन तर्वियों में अगर चाए मिल जाए और भो भी तंदूरी जाए तो उद्मानों श्राम भी बन जाए तो चलिए आज हम बनाएंगे तंदूरी चाए तो टेक इस बात की चलिए रेसिपी शुद करते हैं तंदूरी चाए बनाने के लिए हमें सबसे पहले यहां पर कुलर लेना है तो मैं अपने चाए को एक स्मूकी फ्लेवर देने के लिए यहां पर लकडी के कोईले पर इसे सेक रहे हूं अगर आपके पास लकडी का कोईला अविलेबिल नहीं है तो आप नॉर्मल गैस चुले बेबी इसे सेख सकते हैं और यहां पर हमने मिल्क को बॉल करने के लिए चड़ा है तो जब तक हमारा मिल्क बॉल हो रहा है तब तक हम को लड़ को दूसरे तरब से पलट के सेख लेंगे ताकि वो हर तरब से एक्वली सिख जाए अब जैसी हमारे दूद में पहला बॉल आ चीनी के बाद अब हम यहां पर आड़ करेंगे चाय पती आड़ करने के बाद हम अपने चाय को अच्छे से खौलाना है और यहां पर हमारी चाय को गाड़ी करने के लिए मैं यहां पर मिल्क पाउडर का यूज़ कर रही हूं यह स्टेप आप्शनल है आप चाहे तो अब हम यहां पर आड़ करेंगे कुटीवी अद्रक और हरी लाइजी जो हमारे चाय को बहुत अच्छा फ्लेवर देगा यहां पर हमारी चाय रेडी हो गई है तो अब हम इसे छान के अलग बरतन में रख लें हमारे कुलड़े आपे सिक चुके हैं तो अब हम इन्हें एक एक अब हम अपने चानिवी गरम चाय को इसके लigkeiten की अपर डालेंगे ताकि की स्कुलड़का सोना पन जो है वह वह हमारी चाय में आ जाओ तो विलकुल इस तरह के बबल्स बनेंगे हमारी चाय को यह हो गई हमारी तंदूरी चाय की रेसीपी ल, इसका स्वाब बहुत झाल